अब देखो बेटा, हमने फर्स्ट वीडियो के अंदर जो पढ़ा था ना, वो तो अकाउंटिंग का बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट पढ़ा था कि अकाउंटिंग क्या होती है, अकाउंटिंग क्यों नेसेसिटी है, ठीक है ना। अब इस वीडियो के अंदर जो हम लोग डिस्कस करेंगे ना, वो डिस्कस करेंगे बेसिक Accounting Terms, ठीक है ना। देखो आप एक चीज समझना सब लोग बेटा कि आप लोग सब अभी ACCOUNTS की एबीसीडी वाली स्टेज पे हो, ठीक है ना। तो पहले हम लोग एबीसीडी सीखेंगे, फिर हम लोग वर्ड बनाना सीखते हैं और फिर हम लोग सेंटेंस बनाना सीखते हैं। ऐसे आप लोगों ने पढ़ाई की थी। कॉमर्स के अंदर वही स्थिति है। अभी आप जो पढ़ोगे ना वो एबीसीडी पढ़ोगे, फिर आप वर्ड पढ़ोगे और धीरे धीरे सेंटेंस पढ़ के गाड़ी दौड़ाने लग जाओगे, ठीक है ना। अब जो इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे ACCOUNTS के अंदर काम आने वाले बेसिक Accounting Terms, ठीक है ना। मैं आपको फिर एक चीज बताता हूं, अभी अभी मैं वही टर्म्स डिस्कस करूंगा जो आपको आसानी से समझ में आ जाए। अगर आप एनसीईआरटी किताब या कोई और रेफरेंस बुक खोलोगे ना तो उसके अंदर हो सकता है आपको एक साथ पचास टर्म पहले पेज पे गिवन हो या दूसरे चैप्टर में गिवन हो, बट मैं आपको सच बता रहा हूँ पचास टर्म के अंदर आप लोगों को दस टर्म से ज्यादा जो मैं यहाँ समझाऊंगा उसके अंदर समझ में आएंगे ही नहीं आपको, ठीक है ना। क्योंकि वो सब टर्म जब हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे ना तब आपको ज्यादा बेटर समझ में आएंगे। तो जैसे जैसे हम लोग प्रैक्टिकल डिस्कस करते जाएंगे ना काफी टर्म्स मैं आपको आगे भी बताता जाऊंगा, ठीक है ना। अभी इस वीडियो में आपको बहुत बेस्ट टर्म बता रहा हूं जिसका हमको बार बार काफी जगह यूज आएगा, ठीक है ना। अब उस बेसिक Accounting Term में, और मैं नोटिंग सब ढंग से कराता जाऊंगा, आप पहले से समझना, ठीक है ना। उस बेसिक Accounting Term में मैं सबसे पहला टर्म ले रहा हूं जिसको हम कहते हैं कैपिटल, ठीक है ना। बेसिक Accounting Term में I am taking up the first term which is known as capital, ठीक है। Now what is meaning of word capital? Capital मतलब क्या होता है, एक बहुत सिंपल लॉजिक समझना। मेरा बिजनेस है, मेरे बिजनेस में, मेरा बिजनेस है, मान लो लेट से मैंने कहा मेरे इंस्टीट्यूट का नाम है CAREER HEIGHTS, ठीक है ना। मेरे बिजनेस में जो मैंने पैसा लगाया वो कहलाता है कैपिटल। मान लो मेरा नाम है रोमिल जैन, मैंने इस बिजनेस में जो पैसा लगाया उसको हम कहते हैं कैपिटल। कैपिटल मतलब बहुत सिंपल होता है, कैपिटल सिंपली ये रिप्रेजेंट करता है, it is the amount invested by the proprietor, it is the amount invested by the owner. मतलब बिजनेस का मालिक जो बिजनेस में पैसा लगाता है उसको हम लोग कहते हैं कैपिटल। कैपिटल मतलब क्या होता है कि द अमाउंट, इनिशियल अमाउंट, मैंने बिजनेस चालू किया, मैं मेरे घर से पैसा लेकर आया, तो घर से पैसा लेकर आया बिजनेस को चालू करने के लिए, that is known as capital. तो कैपिटल का सिंपल मतलब क्या होता है, it is the amount invested by the owner that is known as capital, ठीक है ना। हमेशा ध्यान रखना कैपिटल कब बढ़ेगा। अभी आप एक बात बताओ, मैंने इंस्टीट्यूट चालू किया, मैं घर से पैसा लेकर आया, मैंने इंस्टीट्यूट के अंदर पांच लाख रुपए लगा दिए। अब पांच लाख रुपए अगर मैंने मेरे ऑफिस को चालू करने के लगाए, जिसको हो सकता है मैं कैश में फर्नीचर ले आया, मैं, मैंने बिल्डिंग को डेवलप कर दिया, मैंने उसके अंदर एलसीडी लगा दी, मैंने पूरा का पूरा फर्नीचर डेवलप करा, तो वो पांच लाख रुपए जो मैंने इंस्टीट्यूट में लगाए ना वो कहलाएगा मेरा कैपिटल।
हमेशा ध्यान रखना कैपिटल कब बढ़ेगा, तो कैपिटल बढ़ेगा तब जब बिजनेस में प्रॉफिट होगा। अगर मान लो मैं ऑब्वियस सी बात है जब मेरे बिजनेस में प्रॉफिट होगा तो कैपिटल बढ़ेगा, मैं बार बार घर से पैसा नहीं लेके आऊंगा। और अगर बिजनेस में लॉस होगा तो कैपिटल क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, ठीक है ना। तो capital is the first and the most important term. Capital मतलब क्या होता है, वो पैसा which is invested by the owner. Capital कब बढ़ेगा, व्हेन देयर इज प्रॉफिट, और कब घटेगा, व्हेन देयर इज लॉस, ठीक है ना। तो फर्स्ट Accounting Term की आप लोग नोटिंग करेंगे कैपिटल। तो बेसिक Accounting Term है first term capital. Capital is the initial amount invested by the owner, मतलब मालिक जो बिजनेस में पैसा लगाता है वो कहलाता है capital. Capital will increase when there is profit and decrease when there is loss. Loss होगा तो कम होगा और प्रॉफिट होगा तो बढ़ेगा, ठीक है। नाउ अब देखो बेटा, जो सेकंड Accounting Term होता है उसको हम लोग कहते हैं ड्राइंग्स, ठीक है ना। अभी पहला टर्म मैंने आपको बताया कैपिटल। कैपिटल मैंने अभी आपको बताया it is the amount invested by the owner. Drawings का मतलब क्या होता है, जैसे समझना, मैंने मेरे बिजनेस में पैसा लगाया, एक्स ने एक्स लिमिटेड में पैसा लगाया, मान लो एक्स ने एक्स लिमिटेड में पांच लाख रुपए लगाए, तो वो कहलाता है कैपिटल, ठीक है। अब एक्स अगर इस बिजनेस से कुछ घर पे लेके चला जाता है तो वो कहलाता है ड्राइंग्स। ड्राइंग मतलब क्या होता है, भले ही वो कैश लेके चला जाए, भले ही फर्नीचर लेके चला जाए, भले ही यहाँ का सामान लेके चला जाए। तो ड्राइंग्स का मतलब क्या होता है, it is the amount withdrawn, it is the amount withdrawn for personal use. मतलब पर्सनल यूज के लिए अगर पैसा निकालते हैं तो वो कहलाता है ड्राइंग्स, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, ड्राइंग्स के कारण कैपिटल हमेशा क्या होगी, कैपिटल हमेशा कम होगी। Drawings will always lead to reduction in capital. तो ड्राइंग का मतलब क्या होता है, it is the amount withdrawn for personal use. और ड्राइंग हमेशा कैपिटल को क्या करेगा बेटा, हमेशा कैपिटल कम करेगा। ड्राइंग्स हमेशा करेगा कैपिटल को, क्योंकि मैंने पैसा लगाया पांच लाख तो कैपिटल, इसमें से कुछ घर लेके चला गया तो ड्राइंग्स। तो मैंने क्या बताया, कैपिटल कम किस किस कारण से होती है बेटा, तो एक तो कैपिटल कम होती है लॉस के कारण, और दूसरा हमेशा ध्यान रखना कैपिटल कम होगी ड्राइंग्स के कारण, ठीक है ना। तो ड्राइंग मतलब क्या होता है, एक अमाउंट जो विड्रॉ किया पर्सनल यूज के लिए, और ड्राइंग हमेशा ध्यान रखना कैपिटल क्या करेगा, कम करेगा, ठीक है ना। Now coming to second term, तो देखो ड्राइंग्स की जो डेफिनेशन है, it is the amount withdrawn for personal use by the owner. Drawing will always lead to decline in capital. ध्यान रखना बिजनेस से पैसा निकाला लेकिन यूज क्या होना चाहिए, पर्सनल, तो ही कहलाएगा ड्राइंग्स, ठीक है ना। तो ड्राइंग मतलब क्या होता है, amount withdrawn for personal use by the owner, that is known as drawings, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म हम लोगों ने पढ़ा कैपिटल, तो कैपिटल इंक्रीज कब होगा, प्रॉफिट, और डिक्रीज ड्यू टू लॉसेस। और अब मैं यहाँ एक और पॉइंट जोड़ रहा हूं, ड्राइंग्स, ठीक है ना। और ड्राइंग मतलब क्या होता है, amount withdrawn for personal use, drawing से हमेशा कैपिटल क्या होगा, कम होगा, ठीक है। नाउ अब देखो बेटा, जो नेक्स्ट टर्म हम लोग डिस्कस कर रहे हैं एंड वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, जिसका नाम है असेट्स।
अब असेट का मतलब क्या होता है? असेट मतलब एनीथिंग which have value, कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है and that can be measured in monetary form. मेरी बात फिर से ध्यान देना, anything which have value and that can be measured in monetary form is known as asset. Asset का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है और उसको मेजर कर सकते हैं मॉनेटरी फॉर्म में, उसको हम कहते हैं असेट। जैसे मान लो मैंने कहा ये पेन है, अब इसको भी अपन मनी के फॉर्म में, पेन ऑब्वियसली बात है मार्केट से लाए और दस रुपए का पेन है, तो इसको मनी के फॉर्म में मेजर कर सकते हैं, that is asset. Furniture जिसके ऊपर मैं पढ़ा रहा हूं बैठ करके, वो भी असेट है। लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीन, कोई भी चीज जिसके अंदर वैल्यू है और उस वैल्यू को अगर मनी के फॉर्म में मेजर कर सकते हैं, that is known as asset. Asset मतलब वो कोई भी चीज जिसके ऊपर मेरा क्या है, राइट है। राइट मतलब मेरा हक है। मेरा असेट वो है जिसके ऊपर मेरा हक है। मेरी कार खड़ी है वो मेरा असेट है, मेरे यहाँ घर में एसी है वो मेरा असेट है, मेरे यहाँ पे टीवी है वो मेरा असेट है। असेट मतलब ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ACCOUNTS के अंदर। असेट मतलब कोई भी चीज जिसमें अंदर वैल्यू है and that value can be measured in money form, that is known as asset. Asset पे हमेशा ध्यान रखना हमारा क्या होता है, राइट। राइट मतलब मेरा क्या है, उस पर हक है, ठीक है ना। तो asset means anything which have value which can measured in monetary form और जिसके ऊपर मेरा क्या है, राइट है, ठीक है। अब अगर मैं असेट की डेफिनेशन की बात करता हूं तो अभी मैंने आपको बताया असेट मतलब कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है, जिसको मॉनेटरी फॉर्म मेजर कर सकते हो, जिसके ऊपर राइट है। अगर मैं असेट के क्लासिफिकेशन की बात करता हूं तो बेटा ध्यान रखना असेट हमेशा दो तरह के होते हैं। एक तो होता है सबसे पहले मैंने कहा नॉन करंट असेट, एक तो कौन सा होता है नॉन करंट असेट, और एक होता है जिसको मैं कहता हूं current asset. Non current asset को मैं एक और नाम से जान सकता हूं fix asset. Non current asset को एक और क्या बोल सकता हूं, फिक्स असेट। और करंट असेट को मैं एक और नाम से जान सकता हूं short term asset, that is my short value asset. तो ध्यान रखना असेट का मतलब क्या होता है, वो कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है and which can be measured in monetary form. Asset हमेशा ध्यान रखना दो तरह के होते हैं, एक तो होता है नॉन करंट असेट और एक होता है करंट असेट। नॉन करंट मतलब होता है फिक्स असेट और करंट मतलब होता है शॉर्ट टर्म असेट। अब इन दोनों टर्म को हम समझने की कोशिश करते हैं। अज्यूम करो मैंने आपके सामने चार दुकानें बनाई। मैंने आपके सामने क्या किया बेटा, चार दुकानें बनाई। मैंने कहा मान लो ये मेरा एलईडी का शॉप है एक, ये एलईडी का शोरूम है जहां पे एलईडी लग रहे हैं बहुत सारे, ये सब एलईडी लगे हुए हैं शोरूम पे, ठीक है। और यहां पर एक टेबल पड़ी है बीच में, ठीक है ना, ये क्या पड़ी है बीच में, एक टेबल पड़ी है। मान लो मैंने बोला एक और ये कार का शोरूम है जहां बहुत सारी कारें खड़ी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे इधर साइड में एसी लग रहा है, ये दो एसी लग रहे हैं, इधर कुछ फर्नीचर पड़ा हुआ है मान लो, ठीक है ना। ये मैंने कहा कार का शोरूम है।
ठीक है बेटा, देखो समझना ध्यान से। अब मान लो ऐसे मैंने बोला, आगे मैं गया और आगे मान लो एक और आया, अज्यूम करो मैंने कहा मान लो एसी का शोरूम आया। किसका शोरूम आया? एसी का शोरूम। ये सब एसी लगे हुए हैं यहाँ पे। एसी के शोरूम में ऑब्वियसली आते एसी लगे होंगे। ये सब बेचने वाले एसी हैं, ये सब बेचने वाले एलईडी हैं, ये सब बेचने वाला, बेचने वाली कारें खड़ी हैं और ये सब बेचने वाले एसी लग रहे हैं। इस एसी के शोरूम के मालिक की बाहर एक कार खड़ी हुई है। इस एसी के शोरूम के मालिक की बाहर एक कार खड़ी हुई है, ठीक है ना। अब मैंने आपके सामने तीन एग्जाम्पल लिए। एक तो मैंने एलईडी का शोरूम लिया, टीवी जो होता है ना, टीवी के शोरूम में फर्नीचर लग रहा है और मान लो इधर एसी लगा हुआ है। एसी का शोरूम, सॉरी कार का शोरूम है जहां बहुत सारी कारें खड़ी हुई है, और एसी का शोरूम है जहां बहुत सारे एसी पड़े हैं, और इधर मान लो कुछ फर्नीचर पड़ा हुआ है, ठीक है ना, ये इसका कोई फर्नीचर पड़ा हुआ है। अब तुम मेरे को एक बात बताओ, आप एलईडी के शोरूम में जाते हो, अगर आप एलईडी के शोरूम में जाके बोलो, जाके बोलोगे भैया ये एसी कैसा दिया बताना, ऐसा तो नहीं बोलोगे। मान लो आप कार के शोरूम में गए तो कार के शोरूम में जाके आप ये बोलोगे भैया ये कार कैसी दी, यही बताओगे ना। आप ये थोड़ा बोलोगे कार के शोरूम में जाके कि भैया ये एसी कैसा दिया, मेरे को एसी खरीदना है। और अगर मैं एसी के शोरूम पे जाऊंगा तो मैं जाके बोलूंगा कि मालिक से कि ये फर्नीचर मेरे को दे दो या मेरे को ये कार दे दो। ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं इस एलईडी के शोरूम में जाऊंगा तो एलईडी डिमांड करूंगा, <coughs> अगर मैं कार के शोरूम में जाऊंगा तो ये कार डिमांड करूंगा, और अगर एसी के शोरूम में जाऊंगा तो एसी डिमांड करूंगा। मतलब मैं आपको एक बहुत बेसिक चीज से बता रहा हूं कि मैं जिस जगह जा रहा हूं मैं बेसिकली उस चीज की डिमांड करूंगा। आज मेरे को एक बात बताओ, मैंने कार खरीदी, मैं उसका कार का फाइनल यूजर हूं, मैंने कार खरीदी, मैं कार का फाइनल यूजर हूं, और एक शोरूम वाले ने कार खरीदी, दोनों में तो डिफरेंस है ना। शोरूम वाला जो कार खरीदना है ना, उसका पर्पस क्या है, उसको वापस कार को क्या करना है, रीसेल करना है, बेचना है। और मैंने जो कार खरीदी ना, मेरा पर्पस क्या है, कार को मेरे को यूज करना है। दोनों में पर्पस समझना आप। मैंने बेटा ध्यान रखना, जो कार खरीदी मेरा पर्पस क्या है, कार को वापस बेचने का पर्पस है, मैं कार को दोबारा से मार्केट में बेचूंगा। सॉरी, शोरूम वाले ने जो कार खरीदी वो क्या करेगा, वापस दोबारा बेचेगा। बट मैंने जो कार खरीदी मेरा पर्पस है कार का फाइनल यूज करना। मेरा पर्पस ये नहीं है कि मैं कार को खरीद के वापस बेच दूंगा मार्केट में। तो कार ध्यान रखना मेरे लिए कौन सा असेट है, मेरे लिए कार मेरा फिक्स असेट है, फिक्स कह दो या नॉन करंट असेट कह दो, मतलब मेरे लिए कार मेरे एक लंबे समय का असेट है। कार एक असेट है क्योंकि उसमें वैल्यू है, बट कार का नेचर, मैं कार खरीद रहा हूं तो मेरे लिए कार फिक्स असेट है, और अगर शोरूम वाला बंदा कार खरीद रहा है तो उसके लिए कार कौन सा असेट है, शॉर्ट टर्म असेट है या करंट असेट है। हमेशा ध्यान रखना जब भी मैं बात करता हूं असेट की, बेटा अच्छे समझना, असेट मतलब कोई भी चीज जिसके अंदर वैल्यू है और उसको मॉनेटरी फॉर्म मेजर कर सकते हैं, जिसके ऊपर हमारा राइट है। असेट हमेशा ध्यान रखना दो तरह का होता है, एक होता है नॉन करंट असेट और एक होता है करंट असेट।
नॉन करंट असेट को हम लोग एक और नाम से जान सकते हैं फिक्स असेट, और करंट मतलब होता है शॉर्ट टर्म असेट। हमेशा ध्यान रखना, मैं जब भी बात करता हूं नॉन करंट असेट की, तो नॉन करंट असेट मतलब जैसे मान लो मैंने कार खरीदी, मैं इस कार का फाइनल कंज्यूमर हूं। मैंने एलसीडी मेरे घर पे खरीदा, मैं इस एलसीडी का फाइनल कंज्यूमर हूं। लेकिन बताओ जो एलसीडी शोरूम वाले ने खरीदा वो इस एलसीडी का फाइनल कंज्यूमर नहीं है। इसी तरह आप बताओ एसी वाले शोरूम पे जो एसी पड़े हैं वो उसका फाइनल कंज्यूमर नहीं है, बट मेरे घर पे या मेरे इंस्टीट्यूट पे जो एसी लग रहा है मैं उसका फाइनल कंज्यूमर हूं। तो हमेशा ध्यान रखना बेटा, जब भी मैं बात करता हूं असेट की, नॉन करंट असेट कह दो या फिक्स असेट मतलब होता है वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी, हम अकाउंटिंग कैसे डिफाइन करते हैं कि वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा है, all those asset which have maturity of more than one year is known as non current asset. और वो सारे असेट, एक शोरूम वाले ने कार खरीदा उसके लिए कार क्या है, रीसेल के लिए कार है। एक एसी शोरूम वाले ने खरीदा उसके लिए एसी रीसेल पर्पस के लिए, एलईडी शोरूम वाले ने खरीदा उसके लिए एलईडी रीसेल पर्पस के लिए। तो करंट असेट मतलब होता है वो सारे asset which are to be which are to be sold या which are to be converted into cash within one year, मतलब वो सारे असेट जो कैश में कन्वर्ट होंगे विद इन वन ईयर, एक साल के अंदर अंदर कन्वर्ट होंगे, वो करंट असेट कह दो या शॉर्ट टर्म। कार के शोरूम वाले के लिए कार करंट असेट है, एसी के शोरूम वाले के लिए AC short term asset current asset है, एलईडी के शोरूम वाले के लिए एलईडी शॉर्ट टर्म असेट है। बट अगर मैं एलईडी खरीदूंगा तो मेरे लिए फिक्स असेट है, मैं कार खरीदूंगा मेरे लिए फिक्स असेट है, मैं एसी खरीदूंगा मेरे लिए फिक्स है, क्यों मैं उसका फाइनल यूजर हूं। तो ACCOUNTS में कैसे डिफाइन करते हैं, वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा है वो सब नॉन करंट असेट या फिक्स असेट होते हैं, और वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी एक साल से कम है वो सब करंट असेट या शॉर्ट टर्म असेट होते हैं, ठीक है ना। तो all those asset which can be converted into cash within one year is known as current asset, and all those asset which have maturity of more than one year is known as non current asset, ठीक है ना। तो अब हम लोग असेट की डेफिनेशन को एक बार बहुत बेसिक वे में समझ लेते हैं। असेट मतलब क्या है? It means anything which have value, जिसके अंदर वैल्यू है, and can be measured in monetary form, और उसको किसमें मेजर कर सकते हैं, मनी के फॉर्म में मेजर कर सकते हैं, ठीक है ना, जिसके ऊपर हमारा राइट तो होना ही चाहिए। असेट मतलब क्या होता है, कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है जिसको मॉनेटरी फॉर्म में हम लोग मेजर कर सकते हैं। Example land, building, plant, machine, furniture, वो असेट का डेफिनेशन होता है। अगर मैं असेट के क्लासिफिकेशन की बात करता हूं तो क्लासिफिकेशन ऑफ असेट में ध्यान रखना, एक तो होता है नॉन करंट और एक होता है करंट असेट। नॉन करंट मतलब फिक्स हो गया या लॉन्ग टर्म असेट, सब नॉन करंट असेट हो गए, और करंट मतलब होता है शॉर्ट टर्म असेट, ठीक है ना। तो नॉन करंट असेट मतलब क्या होता है, ऑल दोज असेट, वो सारी asset which have maturity period of more than one year, जिनका मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा है। बेटा ध्यान से समझना, नॉन करंट असेट मतलब वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा है वो सब कहलाते हैं नॉन करंट असेट, और which can be converted into cash after one year, या जो कैश में कन्वर्ट होंगे एक साल के बाद are known as non current या लॉन्ग टर्म असेट। मेरी बात फिर से ध्यान देना, वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी पीरियड अभी मैंने आपको बताया, जिनका एक साल से ज्यादा है या कैश के अंदर कन्वर्ट, कैश सबसे बड़ा फैक्टर होता है असेट का, ठीक है ना। मैंने अभी आपको बताया मॉनेटरी मतलब कैश, ठीक है ना। तो which have, which can be converted into cash after one year are known as non current या लॉन्ग टर्म असेट। अब ये क्या-क्या इंक्लूड करता है तो ध्यान रखना, अब इसके अंदर दो कैटेगरी वापस आती है, ठीक है ना बेटा। अब आप एक बात समझना कि non current asset is again divided into two parts. अब है ना, इसको आप एक चीज समझो, अभी मैंने आपको बताया असेट मतलब क्या होता है, वो कोई भी चीज जिसके अंदर क्या होता है, मैंने आपको अभी बताया असेट का मतलब क्या होता है, वो कोई भी चीज जिसके अंदर वैल्यू होती है, जिसके ऊपर हमारा राइट होता है, और उस वैल्यू को अगर हम किसमें मेजर कर सकते हैं, मॉनेटरी टर्म में, तो वो असेट होता है। असेट का मैंने क्लासिफिकेशन बताया, एक तो आपको नॉन करंट असेट और एक बताया आपको करंट असेट। नॉन करंट मतलब मैंने अभी बताया जिसका मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा है, और करंट मतलब जिसका मैच्योरिटी एक साल से कम है। अब आप मेरी बात समझना, मैं नॉन करंट की बात करता हूं तो नॉन करंट बेटा वापस दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक तो होता है टेंजिबल और एक होता है इनटेंजिबल। अब अभी हमने समझा कि असेट मतलब वो कोई भी चीज जिसके अंदर वैल्यू है और वैल्यू मनी फॉर्म में मेजर कर सकते हैं। टेंजिबल असेट मतलब वो सारे असेट जिसको आप देख सकते हो, जिसको टच कर सकते हो, जिसको आप फील कर सकते हो। इनटेंजिबल मतलब वो सारे asset which can not be seen, which does not seen, which can not be touched and which can not be felt, but still उनके अंदर वैल्यू है। अब है ना, जैसे एक बहुत बेसिक एग्जांपल समझना, मैंने क्या बताया, नॉन करंट असेट वापस बेटा ध्यान रखना दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक तो होता है टेंजिबल और एक होता है इनटेंजिबल। टेंजिबल मतलब वो सारे असेट जिसके अंदर वैल्यू है, जिसके सॉरी जिसको हम लोग देख सकते हैं, जिसको छू सकते हैं, जिसको फील कर सकते हैं। और इनटेंजिबल मतलब वो सारे असेट जिसको देख नहीं सकते हैं, जिसको छू नहीं सकते हैं, जिसको फील नहीं कर सकते हैं, बट स्टिल उसके अंदर मनी फॉर्म की वैल्यू है। अब आप कह सकते हो सर ऐसे कौन से असेट है, एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं। बेटा मान लो मैं क्रिकेट खेलता हूं और क्या किया मैंने, एक क्रिकेट की एकेडमी खोली, मैंने क्रिकेट की एकेडमी खोली, मैंने नाम रखा रोमिल क्रिकेट एकेडमी, ठीक है बेटा, मेरा नाम रोमिल जैन है, मैंने मेरे नाम से क्रिकेट की एकेडमी खोली और नाम रखा रोमिल क्रिकेट एकेडमी। अब एक और बंदे ने मेरे पास में एकेडमी खोली क्रिकेट की, लेकिन उसने क्या करा, वो उसने सचिन तेंदुलकर के नाम से खोला, लिखा सचिन तेंदुलकर क्रिकेट एकेडमी।
और उसने इनॉग्रेशन करने भी सचिन तेंदुलकर को बुला लिया। अब भले ही मैं कितनी भी मेहनत करूं, मैं रोज यहां पे आके बच्चे को ट्रेनिंग दूं और तेंदुलकर एक बार आया और उद्घाटन करके चला गया, तो आप एक बात बताओ, तो भी ऑब्वियस सी बात है मैं कितनी मेहनत करूं बट भीड़ अल्टीमेटली कहां जाएगी? सचिन तेंदुलकर के नाम से जाएगी। क्यों? क्योंकि वो एक ब्रांड नेम है। हमेशा ध्यान रखना उसके नाम की वैल्यू है। अब उसके नाम की वैल्यू आप देख नहीं सकते, आप तेंदुलकर देख सकते हो, नाम को देख नहीं सकते हो आप। तो वो मतलब होता है, उसको हम कहते हैं गुडविल। उसको क्या कहते हैं बेटा हम लोग? गुडविल। आज जैसे मान लो तुम लोगों ने अगर टेंथ क्लास में मैथ्स पढ़ी हो तो आप लोगों ने एक बहुत फेमस ऑथर का नाम सुना होगा, आर डी शर्मा। अब आर डी शर्मा पता है ऐसा ऑथर है जो नाम से किताब बिकती है। आज मान लो आर डी शर्मा के कंप्यूटर में कोई एक्स ऑथर आ जाए तो एकदम से इतनी देर चलेगी नहीं, क्योंकि उसने अपना ब्रांड बना रखा है, दैट इज गुडविल। तो बेटा हमेशा ध्यान रखना वो सारे असेट जिनके अंदर क्या होता है, जिसको देख तो सकते हैं, जिसको फील कर सकते हैं, जिसको टच है, वो तो टेंजिबल हो गया। ये पेन है, ये टेंजिबल असेट है, मैं देख सकता हूं, फील कर सकता हूं। बट ऐसे कोई भी असेट जिसको देख नहीं सकते हो, टच नहीं कर सकते हो, फील नहीं कर सकते हो, बट उनके अंदर क्या है, वैल्यू, वो सब कहलाते हैं इनटेंजिबल असेट। और हमेशा ध्यान रखना इनटेंजिबल असेट का, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया, गुडविल एक एग्जांपल है इनटेंजिबल असेट का। अब इलेवेंथ क्लास में बुक चलती है टी एस ग्रेवाल, अब वो भी ऐसी किताब है जो नाम से बिकती है। टी एस ग्रेवाल मैं पूरी कॉपी पेस्ट करके छाप के नहीं बेच सकता हूं, क्यों? क्योंकि टी एस ग्रेवाल ने कॉपीराइट ले रखा है। आप लोगों ने बुक के अंदर देखा होगा ना, बुक के अंदर आगे आगे लिखा होता है copyright, all right reserve with the author, वो भी एक तरह का कौन सा है, इंटेंजिबल असेट है। तो इंटेंजिबल असेट में और भी बहुत सारी कैटेगरी है, जैसे ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क मतलब क्या हो, मैं जियो के नाम से कंपनी चालू नहीं कर सकता हूँ, जियो ऑलरेडी एक रजिस्टर्ड नाम है। मैं रिलायंस के नाम से कंपनी चालू नहीं कर सकता हूँ, रिलायंस ऑलरेडी एक नाम है, वो ट्रेडमार्क है उसका, ठीक है ना। तो इंटेंजिबल असेट, ये सब एग्जांपल है इंटेंजिबल असेट के। और टेंजिबल मतलब जिसको देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो सब टेंजिबल असेट। तो शॉर्ट वे में समराइज करते हैं डिस्कशन को। असेट का मतलब क्या होता है, वो सारी चीज जिसके अंदर वैल्यू है, जिसको हम मॉनेटरी फॉर्म मेजर कर सकते हैं और जिसके ऊपर हमारा राइट है। असेट दो तरह के, एक है नॉन करंट असेट और एक है करंट असेट। नॉन करंट मतलब वो सारे असेट जिनके अंदर मैच्योरिटी पीरियड एक साल से ज्यादा है, इसको हम लोग फिक्स असेट भी कह सकते हैं। मेरा कार का शोरूम है, मेरे लिए कार फिक्स, मेरे लिए कार शॉर्ट टर्म असेट है, बट अगर मैं car as a end user खरीद रहा हूं तो मेरे लिए कार नॉन करंट असेट है। नॉन करंट असेट वापस दो पार्ट में डिवाइड है, एक तो होता है टेंजिबल, एक होता है इंटेंजिबल। जिसको देख सकते हो, टच कर सकते हो, फील कर सकते हो, वो सब टेंजिबल। जिसको नहीं देख सकते हो, जिसको नहीं छू सकते हो, जिसको नहीं फील कर सकते हो, बट स्टिल उनके अंदर वैल्यू है, वो इंटेंजिबल असेट, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक एग्जांपल मैंने आपको बताया नॉन करंट और करंट असेट का, ठीक है, और टेंजिबल इंटेंजिबल का। तो रीड कर लेते हैं।
Tangible means all those asset which can be seen, felt और टच्ड। वो सारे असेट जिसको देख सकते हैं, छू सकते हैं और टच कर सकते हैं। Example land, building, plant, machine, computer etcetera, ठीक है ना। तो सारे असेट जिसको देख सकते हो, छू सकते हो, वो सब कौन से असेट होंगे? टेंजिबल असेट, ठीक है ना। इनटेंजिबल मतलब all those asset which can not be seen, जिसको देख नहीं सकते हैं, फेल्ट नहीं कर सकते हैं, टच नहीं कर सकते हैं, बट उनके अंदर वैल्यू है, ठीक है ना, which can measured in money form, जिसको ना तो देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना फील कर सकते हैं, बट फिर भी उनके अंदर वैल्यू है, जिसको अपन मनी फॉर्म मेजर कर सकते हैं। यार एग्जाम्पल गुडविल, तेंदुलकर का नाम है। पेटेंट, नॉर्मली जैसे मैं तुमको बताता हूँ, मिस्टर इंडिया एक मूवी आई थी, उसमें एक फॉर्मूला था, बटन दबाते ही गायब हो जाता है, तो उसका पेटेंट वो एक फॉर्मूला है जिसको पेटेंट मिलता है। कॉपीराइट, बुक क्या कॉपीराइट होता है, ट्रेडमार्क एटसेट्रा, ठीक है ना। तो वो एग्जाम्पल है इंटेंजिबल असेट का। फिर बात करते हैं करंट, करंट या कहते हो या शॉर्ट टर्म असेट, वो सारे असेट जिनका मैच्योरिटी पीरियड एक साल से कम होता है या which can be converted into cash within one year is known as current asset, ठीक है ना। तो ये एग्जांपल मैंने आपको बताया बेसिक सारे तरह के असेट के, ठीक है। यहां मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, वो क्वाइट इंपॉर्टेंट है मेरे को बताना। मैं आपको एक टर्म और बता रहा हूं, करंट असेट का एग्जांपल बता रहा हूं। फॉर एग्जांपल आप लिख लेना स्टॉक। अब स्टॉक का मतलब क्या होता है, मैं इसे भी समझा देता हूं। जैसे मान लो कार का शोरूम है, उसने कार खरीदी। अब कार के शोरूम वाले ने कार खरीदी ना, तो वो कार क्या कहलाएगी, उसका स्टॉक है। बट मैंने कार खरीदी तो मेरे लिए कार स्टॉक नहीं है। एलसीडी के शोरूम वाले ने एलसीडी खरीदा तो एलसीडी क्या कहलाएगा, उसके लिए स्टॉक। स्टॉक मतलब जिस लाइन ऑफ बिजनेस में आप ट्रेड करते हो वो सामान अगर आपके पास पड़ा है। एसी के शोरूम वाले ने एसी खरीदा, उसके लिए एसी क्या है, स्टॉक है, ठीक है। तो एग्जाम्पल मैंने लिखा स्टॉक, कैश, मैं और भी लिख रहा हूं डेटर, ठीक है ना, एटसेट्रा। ये आगे मैं वन बाय वन समझाता जाऊंगा वर्ड, ठीक है। तो ये हमने एक बेसिक कंसेप्ट डिस्कस किया, अभी असेट क्या होता है। हाँ। अब देखो बेटा, जो नेक्स्ट टर्म है ना, उसका नाम है लाइबिलिटी। अभी हम लोगों ने मतलब डिस्कस किया था असेट का, अब अगला जो इंपॉर्टेंट टर्म है उसका मतलब है लाइबिलिटी। अब लाइबिलिटी का बेसिकली मतलब क्या होता है, जैसे मैंने असेट के अंदर बताया था, असेट का मतलब होता है कोई भी चीज जिसके ऊपर मेरा हक है, तो राइट मतलब हक हो गया। लाइबिलिटी मतलब होता है कोई भी चीज जिसका मेरा ऑब्लिगेशन है। ऑब्लिगेशन मतलब क्या होता है, जिम्मेदारी। मेरी बात फिर समझना, लाइबिलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है, एनीथिंग, कोई भी मेरी जिम्मेदारी है। जैसे मान लो मैंने आपसे फीस ली, फीस लेना मेरा राइट है और उसके बदले पढ़ाना मेरी लाइबिलिटी है। मेरे को हर महीने रेंट चुकाना है, वो मेरी लाइबिलिटी है। मेरे को मेरे बच्चों की फीस चुकानी है, लाइबिलिटी। मैंने कोई सामान उधार पे खरीदा, मेरे को उसका पेमेंट करना है, वो मेरी लाइबिलिटी है। मैंने घर बनवाया, घर बनाने के लिए बैंक से लोन लिया, उसको वापस रीपेमेंट करना है, लाइबिलिटी। तो लाइबिलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है, इट सिंपली मींस ऑब्लिगेशन। कोई भी मेरी ऑब्लिगेशन जिसका मेरे को पेमेंट करना है आफ्टर स्पेसिफाइड पीरियड, वो कहलाता है लाइबिलिटी, ठीक है ना। अब लाइबिलिटी ACCOUNTS के अंदर जैसे मैंने बताया ना, असेट दो तरह के होते हैं, नॉन करंट और करंट।
उसी तरह ध्यान रखना, liability in accounts is again divided into two parts. एक तो लाइबिलिटी होती है जिसको हम कहते हैं नॉन करंट, और एक लाइबिलिटी होती है जिसको हम कहते हैं करंट। मेरी बात फिर से ध्यान देना, नॉन करंट लाइबिलिटी का मतलब होता है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, वो सारी लाइबिलिटी जो मेरे को एक साल के बाद पेमेंट करना है। मैंने हाउसिंग लोन लिया, 20 साल बाद 20 साल के अंदर अंदर पेमेंट करना है मेरे को, तो long term liability. Short term liability मतलब वो सारी लाइबिलिटी जिनका पेमेंट मेरे को विद इन वन ईयर करना है, एक साल के अंदर अंदर करना है। मैंने कोई भी सामान खरीदा और मान लो मेरे को दो महीने बाद पेमेंट करना है, तो मेरी करंट लाइबिलिटी या शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी। तो ध्यान रखना, लाइबिलिटी वर्ड का मतलब होता है ऑब्लिगेशन, वो सारे पेमेंट जो हमको करने हैं। लाइबिलिटी दो पार्ट में डिवाइडेड है, नॉन करंट और करंट। नॉन करंट मतलब लॉन्ग टर्म और करंट मतलब शॉर्ट टर्म। वो सारी लाइबिलिटी जिनका पेमेंट एक साल के बाद करना है वो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, और वो सारी लाइबिलिटी जिनका पेमेंट विद इन वन ईयर करना है वो करंट या शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी, ठीक है ना। तो लाइबिलिटी का डेफिनेशन देखो, it means obligations of the business, business की जिम्मेदारी। राइट का मतलब होता है हक, जिसको कहते हैं असेट, और लाइबिलिटी मतलब होता है जिम्मेदारी, ठीक है ना। तो it means obligation of the business, it means any amount which is to be paid या yet due to be paid, जो हमको अभी तक देना बाकी है। It is mainly divided into, अब लाइबिलिटी दो तरह की होती है, एक होती है नॉन करंट जिसको लॉन्ग टर्म भी कहते हैं, एक होती है करंट जिसको शॉर्ट टर्म भी कहते हैं, ठीक है ना। नॉन करंट या लॉन्ग टर्म कह दो, करंट या शॉर्ट टर्म कह दो उसको, ठीक है ना। तो non current liability, all those liability which will be paid after one year, वो सारी लाइबिलिटी जिनका पेमेंट एक साल के बाद होगा, from the date they become due for payment, जिस दिन वो ड्यू है उससे एक साल के बाद अगर किसी का पेमेंट हो रहा है तो वो कहलाती है non current liability. Example, home loan taken from bank, 20 साल के लिए होम लोन लिया, वो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी होगी, ठीक है बेटा। अब हम बात करते हैं करंट लाइबिलिटी या शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी। तो वो सारी liability which is to be due to be paid within one year from the date it become due, एक साल के अंदर अंदर अगर किसी का पेमेंट करना है तो कहलाती है करंट, या उसको शॉर्ट टर्म भी कहा जा सकता है, ठीक है ना। It is also known as short term liability, उसको शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी भी कहते हैं, ठीक है ना। तो लाइबिलिटी मतलब ऑब्लिगेशन, नॉन करंट और करंट, ये दो तरह की लाइबिलिटी है। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी जिनका पेमेंट एक साल बाद करना है, शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी जिनका पेमेंट विद इन वन ईयर करना है, ठीक है ना। This is the liability meaning, ठीक है। नाउ अब देखो बेटा, जो नेक्स्ट टर्म हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसका नाम है गुड्स। मैंने अभी आपको एक टर्म बताया था स्टॉक। गुड्स और स्टॉक लगभग लगभग मिलते वर्ड है, आगे जाके हम इन दोनों का डिफरेंस क्लियर करेंगे। अभी तुम गुड्स और स्टॉक एक ही बात मानो। गुड्स का मतलब क्या होता है, वो कोई भी चीज जिसके अंदर बिजनेस प्राइमरीली डील करता है। जैसे मान लो मैं कहता हूं टीवी के शोरूम में अगर टीवी पड़े हैं एसी के शोरूम में अगर एसी पड़े हैं, एलसीडी के शोरूम में मान लो एलसीडी पड़े हैं, कार के शोरूम में कार पड़ी है, अगर कार मैं ले रहा हूं तो मेरे लिए वो कार है, बट अगर कार कार के शोरूम में पड़ी है तो that is known as goods. TV मैं ले रहा हूं तो मेरे लिए वो टीवी है, बट टीवी अगर टीवी के शोरूम में पड़ा है तो वो टीवी उसके लिए गुड्स कहलाएगा। एसी मैं ले रहा हूं तो मेरे लिए एसी है, बट उसके लिए गुड्स है। वही बात एलसीडी की। तो गुड्स या स्टॉक एक ही बात है जिसमें बिजनेस कोर प्राइमरीली डील करता है। स्टेशनरी वाले के यहाँ जो भी स्टेशनरी पर उसका गुड्स है, ठीक है ना। तो गुड्स के एक बहुत सारे एग्जांपल हो सकते हैं। मेरे यहाँ पे मिल्क आ रहा है वो मिल्क है, बट जो काम ही बंदा मिल्क का कर रहा है उसके लिए वो गुड्स हो गया। तो गुड्स का मतलब क्या होता है, वो बेसिकली वो सारी चीज जिसके अंदर बिजनेस प्राइमरीली डील करता है, ठीक है ना, जिसमें टीवी आ जाएगा, एसी, एलसीडी, कार, जो अगर वो उसी लोग उसी का बिजनेस कर रहे हैं तो, ठीक है ना। अब बेटा एक चीज ध्यान रखना, जब मैं बात करता हूं गुड्स की तो गुड्स के साथ आपको मैं दो टर्म और समझा रहा हूं। एक तो टर्म है परचेज और एक टर्म है सेल। परचेज और सेल ACCOUNTS में हमेशा ध्यान रखना is always use with word reference to goods. मैं कहता हूं purchase of car by a car showroom, मैंने बोला purchase of car by car showroom, तो मैं क्या बोलूंगा, वो कैसे डिनोट करेंगे हम, वर्ड परचेज से। बट अगर मैं कहता हूं purchase of car by me, मैंने अगर कार खरीदी तो मैं क्या बोलूंगा, मैंने क्या खरीदी, कार खरीदी। Purchase of TV by TV showroom, इसका मतलब मैं वर्ड यूज करूंगा purchase. But purchase of TV by me, तो मैं बोलूंगा मैंने टीवी खरीदा। Sale of AC by AC showroom, तो इसका मतलब होगा सेल। बट अगर एसी बेचा मैंने तो मैं क्या बोलूंगा, मैंने एसी बेचा। तो वो शोरूम के साथ में जो भी चीज, मतलब परचेज और सेल हमेशा ध्यान रखना। अगर मैं बोलता हूं सिंपल ACCOUNTS में आपको कहीं भी वर्ड दिख जाए परचेज, तो परचेज हमेशा वर्ड यूज होगा गुड्स के लिए। अगर purchase of car by car showroom तो आप बोलोगे परचेज, सिर्फ परचेज मतलब गुड्स की बात कर रहे हैं। बट अगर मैं बोल रहा हूं मैंने कार खरीदी, purchase of car by me, मैं एंड यूजर हूं, तो मैं क्या बोलूंगा, मैंने कार खरीदी। बट अगर मेरा कार शोरूम होता तो मैं क्या बोलता, मैंने परचेज किया। गुड्स के साथ हमेशा ध्यान रखना वर्ड परचेज और सेल चलता है, मतलब सिर्फ परचेज और सिर्फ sale in accounts is always use with the word goods. सिर्फ परचेज मतलब बाय डिफॉल्ट गुड्स की बात कर रहा है, सिर्फ सेल मतलब गुड्स की सेल की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो ये टर्म एक बार हम लोग देख लेते हैं गुड्स। सबसे पहले गुड्स का मतलब क्या होता है, it means the thing in which business primarily deal, मतलब प्राइमरी जिसका काम कर रहा है। Example car in car showroom goods है, AC in AC showroom goods है, TV in TV showroom goods है। इसको हम लोग स्टॉक के नाम से भी जान सकते हैं। स्टॉक मतलब जो बच जाता है, इसको आगे डिफरेंस क्लियर करूंगा, बट अभी तुम गुड्स और स्टॉक एक ही बात लेते हो। चलो Purchase and sale, purchase indicate purchase of goods या stock, sale indicate sale of goods या स्टॉक। तो परचेज मतलब गुड्स का परचेज या स्टॉक, सेल मतलब गुड्स का सेल या स्टॉक का सेल, ठीक है ना। तो ये टर्म मैंने आपको बताया अभी गुड्स का मतलब। अब मैं आपको दो और इंपॉर्टेंट टर्म समझा रहा हूं बेटा। One is known as debtor and second is known as creditor. ये ACCOUNTS का अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है डेटर। इसमें बी साइलेंट है, स्पेल कर रहा हूं D E B T O R, but B silent है। डेटर मतलब क्या होता है, वो कोई भी पर्सन जिसको हमने गुड्स बेचे उधार पे, person to whom the goods are sold on credit is known as debtor. मैंने अगर किसी को सामान बेचा तो मैं दो तरीके से सामान बेच सकता हूं, या तो कैश में बेचूं या क्रेडिट पे बेचूं। अगर मैं किसी को सामान बेच रहा हूं और सामान अगर मैं उधार पे बेच रहा हूं तो वो कहलाता है डेटर। तो डेटर का मतलब क्या होता है, वो सारे पर्सन जिसको गुड्स किस पे बेचे हमने, अगर सामान उधार पे बेचा तो वो कहलाता है डेटर। अगर मैं बात करता हूं क्रेडिटर की, तो क्रेडिटर मतलब person from whom the goods are purchase on credit, जिससे सामान उधार पे खरीदा वो कहलाता है क्रेडिटर। अब मेरे को एक बात बताओ, जैसे समझना, एक्स ने क्या करा, सामान बेचा वाई को उधार पे, एक्स ने सामान बेचा वाई को उधार पे, तो एक्स क्या बोलेगा, मेरे को वाई से पैसा लेना है, मतलब एक्स के लिए वाई कौन हो गया, डेटर, क्योंकि एक्स ने सामान किसको बेचा उधार पे, वाई को, तो एक्स के लिए वाई कौन हो गया, डेटर। और वाई क्या बोलेगा, मेरे को एक्स को पैसा देना है, तो वाई के लिए एक्स कौन हो गया, क्रेडिटर। मेरी बात फिर से समझना, एक्स ने वाई को सामान बेचा और मान लो सामान बेचा उधार पे, तो एक्स क्या बोलेगा, मेरे को वाई से पैसा लेना है, तो एक्स के लिए वाई कौन हो गया, डेटर। तो एक्स का वाई पे राइट है, हक है, बोलेगा पैसा दे, तो डेटर मतलब एक तरह क्या है, वो असेट है। और वाई क्या बोलेगा, मेरे को एक्स को पैसा देना है, मतलब वाई के लिए एक्स कौन है, क्रेडिटर, तो वाई के लिए एक्स क्रेडिटर है, तो क्रेडिटर अपने आप में क्या है, एक लायबिलिटी। तो डेटर मतलब क्या होता है, वो पर्सन जिसने गुड्स, जिसको गुड्स बेचा उधार पे, और क्रेडिटर मतलब क्या होता है, वो पर्सन जिससे गुड्स खरीदा उधार पे। डेटर एक तरह का असेट है, क्रेडिटर एक तरह की लायबिलिटी है, ठीक है ना। तो अब देखो बेटा, जो नेक्स्ट टर्म हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, डेटर क्रेडिटर भी समझा है, अब मैं डिस्कस कर रहा हूं बैड डेट। बैड डेट मतलब क्या होता है, वो डेट, मैंने अभी बताया डेटर मतलब हमने जिसको सामान उधार पे बेचा, डेटर के साथ में मैं एक वर्ड बोलता हूं डेट, वो डेट जो बैड हो चुकी है। मैंने सामान उधार पे बेचा वाई को, वाई ने पैसा देने को मना कर दिया, बोलता है वाई मैं पैसा नहीं दे सकता हूं, तो इट मींस द डेट, मतलब डेटर जो क्या हो चुके हैं, which have become bad.
Non payment of amount by debtor is known as bad debt. अगर डेटर मेरा पैसा नहीं दे रहे तो वो क्या कहलाएगा? Bad debt. It is a loss to the business. Bad debt क्या है? एक तरह का बिजनेस का नुकसान है। तो बैड डेट मतलब क्या होता है? वो डेट जो बैड हो चुकी है, अगर बिजनेस में डेटर पैसा नहीं दे रहे हैं तो वो कहलाता है बैड डेट और वो बिजनेस का क्या है? लॉस है, ठीक है ना। तो बेटा ये कुछ एक बेसिक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी मैंने अभी आपको समझाई है, जिसमें मैं क्विक वे में रिकैप कर लेता हूं। एक तो मैंने कैपिटल बताया था, कैपिटल मतलब amount invested by the owner. फिर हमने डिस्कस किया था ड्राइंग्स, ड्राइंग मतलब क्या होता है? It is the amount withdrawn for personal use. फिर मैंने बताया था असेट, कोई भी चीज जिसमें वैल्यू है जिसको मॉनेटरी फॉर्म मेजर कर सकते हैं। असेट मैं दो तरह के बताए, एक तो नॉन करंट और एक करंट। फिर मैंने बताया था नॉन करंट मतलब लॉन्ग टर्म असेट, करंट मतलब short term asset. Non current वापस मैंने बताया टेंजिबल, इनटेंजिबल। टेंजिबल मतलब जिसको टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, जिसको देख सकते हैं। इनटेंजिबल मतलब जिसको देख नहीं सकते हैं, ठीक है ना। फिर मैंने आपको नाम बताया लाइबिलिटी। लाइबिलिटी का मतलब होता है ऑब्लिगेशन। दो तरह की लाइबिलिटी बताई, एक बताई नॉन करंट लाइबिलिटी और एक बताई करंट लाइबिलिटी। वो सारी लाइबिलिटी जिनको पेमेंट एक साल बाद करना है वो नॉन करंट, और विद इन वन ईयर करना है वो करंट लाइबिलिटी, ठीक है ना। फिर मैंने डिस्कस किया बैड डेट। तो बैड डेट मतलब क्या होता है? डेटर, एक मैंने आपको बीच में गुड्स बताया, गुड्स मतलब जिसमें बिजनेस प्राइमरी डील करता है। फिर हमने डिस्कस किया word purchase and sale. Purchase और सेल हमेशा वर्ड गुड्स के साथ यूज होते हैं। डेटर मतलब जिसको सामान उधार पे बेचा, डेटर हमारा असेट है। क्रेडिटर मतलब जिससे सामान उधार पे खरीदा, क्योंकि मेरे को पेमेंट करना है तो मेरी ऑब्लिगेशन है। और लास्ट टर्म मैंने बताया बैड डेट मतलब जो डेट हमारा बैड हो चुका है, जो हमको पेमेंट नहीं करना है, that is known as bad debt, ठीक है ना। तो ये एक वीडियो हमने अभी सारा बेसिक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी डिस्कस किया। तो अब मैं अब जो आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अब मैं फिर बता रहा हूँ, आप अगर एनसीईआरटी बुक देखोगे या एनी अदर रेफरेंस बुक देखोगे, उसमें हो सकता है आपको अकाउंटिंग टर्म में कम से कम 20 से 25 टर्म दिख जाए। बट मेरा आपको सजेशन है अभी वो टर्म से मत जाना, जैसे जैसे हम लोग आगे क्वेश्चन करेंगे तब आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। मैं अभी समझाऊंगा आपको कुछ समझ नहीं आएगा। अभी मैंने आपको जनरल टर्म्स बताए जो आपको ईजिली समझ आ जाएंगे, ठीक है ना। अब हम लोग जो अगले वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे वो बेसिक अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग अब आपको अगर कोई भी डाउट आता है तो आप मेरे को, मेरे फोन नंबर है double nine two nine four double one three six one, इस पर आप मेरे को व्हाट्सअप करके डिस्कस कर सकते हैं, और you can join our Telegram group जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है ना। तो अब होप करता हूँ आपको पूरा समझ आया होगा। चलो, thank you all of you.